तो वहीं जम्मु शेत्र में सुरक्षा बलो की तैनाती बढ़ाई गई है जम्मु शेत्र में सेना के 4000 जवान तैनात के गए हैं जम्मु शेत्र में 500 पैरा कमांडोस को तैनात किया गया है बड़ी अपडेट आपको इबता दे कि 500 पैरा कमांडोस को तैनात कर दिया गया है औ सिना के तैनाद के गए इसमें पांसो पैरा कमांडूस हैं जो निगरानी रखेंगे और देखे अब घाटी में आतंक का सफाया तै है क्योंकि लगातार जिस तरीके से वहाँ पर घतनाए हुई एक के बाद एक उसके बाद दिल्ली में बैठके हुई खुद रक्षा मंत्री ग ये कहा गया कि आतंक का सफाया करना ही होगा और ये आतंक पर चोट अब ये मानी जारे की बड़ी होगी क्योंकि वहाँ पर पांसो पैरा कमांडूस जो हैं उन्हें तैनाद किया गया है जमू के जो जमू का पुरा शेत्र है वहाँ पर सुरक्षा बलू के तैनादी की गई है जमुशेत्र में सेना के अब 4000 जवान तेनात रहेंगे जो चपपे चपपे पर नजर रखेंगे जो वहाँ पर देखेंगे निगरानी करेंगे और जो यह आतंकी है उनका खात्मा क्या जाएगा अगर आप देखेंगे हाल फुलाग में कश्मीर काईगर्स की तरफ से हम लो और वह आतंकी जम्मु कश्मीर में देशत फ्यलाने की नाकाम कोशिश कर रहें लेकिन हमारे जो सेना है उनकी भी तैयारी पूरी हो चुकी है